का अप्रोच कल ठंडे पड़ गए इंपॉर्टेंट जोन्स के आसपास से और लार्जली कंसोलिडेशन और आज क्यूज टू प्लस टू ले डायरेक्टर प्रोड्यूसर साहब गुस्सा हो गए, उन्होंने टू प्लस टू दिखा दिया आपको।
ये एकदम सही है।
ये आ गया। वीरू यार, ये लॉजिक कहता है कि थोड़ा सा सबड्यूड सा सेशन रहेगा ये टू प्लस टू वाला। भाई आपके हिसाब से समीकरण कैसे बैठ रहे हैं? कंसोलिडेशन का दिन है या कुछ और है? तस्वीर कैसी लग रही है?
अगर यही चल रहा है तो कुछ दिन में छुट्टी ले लेता हूँ, एक्सटेंडेड वीकेंड और एक्सटेंडेड हो जाएगा।
नहीं नहीं, बाहर का साइज तो आप डिसाइड करोगे ना। <laughs>
ओके एनीवे गुड मॉर्निंग और गुड मॉर्निंग नीरज जी। देखिए वही आई मीन ऑप्शन राइटर्स के जोन में आप, और कल क्या बात हुई थी, 851 swing will give a swing towards 881 900। क्यों? क्योंकि कल 850 का कॉल राइटर था, 900 का कॉल राइटर था, लेकिन आप 900 के कॉल राइटर के जोन तक 875 गए, वहां से सिंक हो गए। Bank Nifty well within that range रहा। बट फिर वही बात है, आप अपने ऑप्शन क्लस्टर्स में ट्रेड कर रहे हैं आशीष। अब आशीष, इस सेशन की दो इंपॉर्टेंस हैं। एक है जो हमारे हक में जाती है फॉर लॉन्ग्स, और दूसरी है जो हक में जाती है ऑप्शन राइटर्स के रेंज। कैसे? एफ आई सब्सटेंशियली शॉर्ट है इस बाजार में, बट अब कमेंसमेंट ऑफ मंथली कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, जो कि अमूमन एक थ्रस्ट जनरेट करता है शॉर्ट कवरिंग का। इन दैट प्रोस्पेक्टिव शुक्रवार शॉर्ट कवरिंग के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है, एंड स्पेशली एन एक्सटेंडेड वीकेंड। अगर वर्ल्ड मार्केट्स में अच्छी स्ट्रेंथ रही तो आई थिंक वो फैक्टर भी कहीं ना कहीं ट्रेडर्स के जहन में होगा, तो वो एक पैरिटी एस्टेब्लिश करने की कोशिश करेंगे। बट दूसरी चीज़ ये है कि एक एक्सटेंडेड वीकेंड मंथली कॉन्ट्रैक्ट के ऑप्शन राइटर्स को ये बोलेगा जनाब कि आप ऑप्शन बेच के जाओ, Nifty इसी रेंज में रहेगा, तो वैसे ही ऑप्शंस के प्रीमियम स्लाइड हो जाएंगे। तो थोड़ा देख के चलिए इस सेशन को। और बात अहम यह है कि दो बड़े contributors like Reliance and HDFC bank, ये अहम भूमिका निभाएंगे हमें इस रेंज से बाहर ले जाने में। तो नजर रखिए इन दो स्टॉक फ्यूचर्स पे आशीष। क्या थ्रेशोल्ड पॉइंट होगा, आइए जज करते हैं यहां से। एफ I S D I S कल दोनों बायस थे, 255 करोड़ रुपए के, चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए की डी I S की बैंक थी। इंडेक्स एफ I S ने शॉर्ट किया लगभग पाँच सौ तिरपन करोड़ रुपए का, 3000 कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग रिड्यूस किए, 2200 कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट किए। स्टॉक फ्यूचर्स में लगभग 936 करोड़ रुपए की बाइंग, यहाँ करीब 5000 कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट कवर किए, करीब करीब 8000 कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग किए। और ऑप्शंस के आंकड़ों को आप एनालाइज नहीं कर सकते क्योंकि कल बैंक, कल Nifty की एक्सपायरी थी। आशीष, आज के इस सेशन में ठीक है एक्सटेंडेड वीकेंड से पहले, but the first day of monthly contract, आपके कॉल राइटर्स आप देख लीजिए आशीष किस तरीके से बैठे हुए हैं। उन्नीस आठ सौ की एट द मनी कॉल बिकी हुई है। आई मीन आप देखिए, उन यहाँ स्क्रीन पे नहीं, वो पिरामिड्स में दिखा दूंगा, लेकिन लुक एट आउटस्टैंडिंग वाई एट 900, 54, 63, 20, आपका बीस हजार पे, उधर उन्नीस आठ सौ की पुट छियासठ लाख बिकी हुई है। और जब आप पिरामिड्स देखेंगे आशीष तो आपको क्लियरली डिफाइन हो जाएगा कि ऑप्शन राइटर्स ने एक ग्रिप ले ली है, ग्रिप ले लिया कि जनाब Nifty यहीं रहेगा, at the money call put भी बेचो, एट द मनी कॉल। ये देखिए आप कितनी फाइट है नाइनटीन एट हंड्रेड पे, तो आपके पास मनूवरिंग का स्कोप काफी कम है। Hardly on the down side 750, on the higher side 850, 875, जो कि कल का स्विंग हाई था। तो हमें इसी ट्रेड रेंज में ट्रेड करना पड़ेगा एज ए डायरेक्शनल ट्रेडर। अगर आप एक ऑप्शन राइटर नहीं है तो ऑप्शन राइटर के लिए चीज़ें बहुत कंफर्टेबल हैं। वो एट द मनी उन्नीस आठ सौ की कॉल पुट बेच के भी काम कर रहा है ये जोड़ा, और वो स्लाइटली आउट ऑफ मनी उन्नीस नौ सौ और आठ सौ की पुट काम बेच के भी काम कर रहा है। फॉर ए डायरेक्शनल ट्रेडर याद रखिएगा बेस वन एक हमेशा बाय ट्रेड होगा आशीष, और वो बेस वन आपकी स्क्रीन पे है, दैट्स 19759729। किसी केस में सॉफ्टनेस में आपको ये मिल जाए तो बाय कीजिए, इसे ग्रैब कीजिएगा। और एज ऑफ नाउ आशीष जो आर एस वन है वो हमारा एग्जिट जोन है। 645 जब तक नहीं ब्रीच हो रहा नो शॉर्टिंग थॉट्स। और जो आर एस जोन है ये 878911, इस जोन में आपको अपने प्रॉफिट्स बुक करने पड़ेंगे। जिस प्रकार से H D F C bank और रिलायंस बिहेव करें प्लीज उस तरीके से एक्ट करिएगा। बट नई तेजी के लिए जिसे कहते हैं ना short covering swing, monthly contract के कमेंसमेंट के बाद आने वाली शॉर्ट कवरिंग स्विंग आशीष वो तभी आएगी जब आप 911 के इस जोन के सबसे बड़े कॉल राइटर्स के ऊपर सस्टेन हो जाएंगे। तो एज ऑफ नाउ अपनी रिवॉर्ड एक्सपेक्टेशन को थोड़ा सा कम रखिए इस रेंज में। Nifty Bank, Nifty Bank के महत्वपूर्ण लेवल क्या है? आप जब ऑप्शन पिरामिड्स को देखेंगे ना आशीष, महत्वपूर्ण बात यह है कि H D F C bank एक अहम भूमिका निभा रहा है। पहले टेन डेमा को, जरा डायरेक्टर साहब जरा H D F C bank लेके आइएगा। पहले टेन डेमा को पार किया, फिर ट्वेंटी डेमा को पार किया, और कल पहली बार 18 सितंबर के बाद इसने एक ट्राई किया है, एक अटेम्प्ट लिया है 50 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को पार करने का। तो एक दिग्गज इंडेक्स हैवी वेट थोड़ा सा पिक्चर में अब आ रहा है पॉजिटिवली। सो, करना क्या है, ये आपके डाउन साइड को रिस्ट्रिक्ट कर देगा। आपकी स्क्रीन पे पिरामिड्स आएंगे आशीष, अ कंसोलिडेशन एट 43,500 और 800 के बीच में। ये देख रहे हैं आप, वाइल्ड ऑरेंज कैंडल और इसके आसपास स्प्लिटेड तीन ये ब्लू कैंडल्स इंडिकेट कर रही हैं कि आपका कंसोलिडेशन इस जोन में होगा। और आपका तिरालीस दो सौ सत्तर पे 200 day exponential moving average placed है। Approach क्या रहेगी याद रखिएगा, in any case a dip towards base one, और बेस वन आपकी स्क्रीन पे आएगा। वो क्या है? बेस वन है तिरालीस चार सौ उनचास दो सौ इकहत्तर, two hundred day exponential moving average और पुट राइटर इस जोन का पहला। इसके आसपास का, इसके 10-20 पॉइंट का कोई भी डिप बाय होगा, but as of now Ashish हम एग्जिट करेंगे उस छोटे से ट्रेड को 640-750 के जोन में। हार्डली नई तेजी के लिए, फ्रेश मोमेंटम के लिए आपको एक सेशन, एक दिन कम से कम इस जोन के सबसे बड़े कॉल राइटर तिरालीस सात सौ पचास आठ सौ के जोन के ऊपर सस्टेन करना पड़ेगा, तभी हम एक स्विंग की एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं टुवर्ड्स 44031। आशीष।
बहुत बढ़िया, ये है आज फ्राइडे के दिन का हमारा Nifty Nifty bank Approach. Quickly आप सुमित।